पढ़ाई से प्रतियोगिता तक Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत प्रस्तुत है वीडियो क्रमांक बारह। प्रकाश की किरण का किसी पृष्ठ से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौटने की घटना कहलाती है। तो बच्चों, इसका सही उत्तर है डी, प्रकाश का परावर्तन। दूसरा प्रश्न, किसी परमाणु में प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होने पर परमाणु हो जाता है। इसका सही उत्तर है सी, उदासीन। बॉडी का टेम्परेचर 40 डिग्री से ऊपर होना, इसके साथ ही स्किन रेड व ड्राई होना, सिर में तेज दर्द होना, ये सामान्य लक्षण किस रोग के हैं? चेचक, मस्तिष्क ज्वर, लू लगने का अथवा बुखार के। इसका सही आंसर है सी, ये सभी लक्षण हैं लू लगने के। ईश्वर या अल्लाह का बांध किसे कहा जाता है? सऊदी अरब देश की प्राकृतिक सीमा भारत में कच्छ की खाड़ी के पास प्राकृतिक रूप से निर्मित बांध को, भारत अफगानिस्तान सीमा पर बनी दीवार को, हिंद महासागर में निर्मित पुल को। तो बच्चों, इसका सही उत्तर है बी, भारत में कच्छ की खाड़ी के पास प्राकृतिक रूप से निर्मित बांध को ईश्वर या अल्लाह का बांध के नाम से भी जाना जाता है। खुदरे तल से होने वाले परावर्तन को क्या कहते हैं? पूर्ण परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, नियमित परावर्तन या अनियमित परावर्तन। इसका सही उत्तर है अनियमित परावर्तन। खुदरे तल से होने वाले परावर्तन को अनियमित परावर्तन कहते हैं। परावर्तन की क्रिया में आपतन कोण किसके बराबर होता है? ए अपवर्तन कोण के, बी विवर्तन कोण के, सी परावर्तन कोण के या फिर डी परिवर्तित किरण के। परावर्तन की क्रिया में आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। सही आंसर सी। मापन के मानक निर्धारित करने का अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय कहाँ स्थित है?
इस प्रश्न का सही उत्तर है डी, फ्रांस। मापन के मानक निर्धारित करने का अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय फ्रांस में स्थित है। भारत में अंतर्राष्ट्रीय मानक मात्रकों के प्रतिरूप को कहाँ सुरक्षित रखा जाता है? एनसीएल पुणे में, बार्क में, एनसीएल में, एनपीए नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी में। इसका सही उत्तर है डी, अर्थात भारत में अंतर्राष्ट्रीय मानक मात्रकों के प्रतिरूप को एनपीए नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी में सुरक्षित रखा जाता है। बार्क भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के संस्थापक कौन थे? विक्रम साराभाई, एपीजे अब्दुल कलाम, होमी जहांगीर भाभा या डी विलियम हेग भाभा। तो इसका सही आंसर है सी, होमी जहांगीर भाभा। पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ कौन सा है? A aluminium, B silica, C लोहा या निकिल। इसका सही उत्तर है डी निकिल। पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ निकिल है। पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में बहता है? केंद्र से बाहर की ओर, उत्तरी से दक्षिण चुंबकीय ध्रुव की ओर, दक्षिण से उत्तरी चुंबकीय ध्रुव की ओर, या चारों दिशाओं में। तो बच्चों इसका सही उत्तर है दक्षिण से उत्तरी चुंबकीय ध्रुव की ओर। विश्व ग्लोब के जनक कौन है? Louis Pasteur, Martin Gilheim, Martin Globe या ग्लोब ग्लोबास्टर। इसका सही उत्तर है मार्टिन गिलाहिम। अर्थात विश्व ग्लोब के जनक मार्टिन गिलाहिम को माना जाता है। एक प्रकार की भिन्नता जिसमें जीव विभिन्न लक्षण प्रारूप प्रदर्शित करते हैं कहलाता है। उत्परिवर्तन, विभिन्नता, आनुवंशिकता, आकस्मिक घटना। तो इसका सही उत्तर है बी विभिन्नता। परमाणु बम के आविष्कारक हैं। इसका सही उत्तर है डी परमाणु बम के आविष्कारक जूलियर रॉबर्ट ओपेनहाइमर जी हैं। बच्चों परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऊर्जा संरक्षण, संवेग संरक्षण, नाभिकीय विखंडन या नाभिकीय संलयन।
इसका सही उत्तर है सी, परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। एड्स बीमारी उत्पन्न करने वाले वायरस का क्या नाम है? बच्चों, एड्स एचआईवी वायरस के कारण होता है। एड्स कोई बीमारी नहीं है, बल्कि बहुत सी बीमारियों का समूह है। एड्स रोग में व्यक्ति का प्रतिरक्षा तंत्र कमजोर हो जाता है। भारत में एड्स वायरस से सर्वाधिक संक्रमित व्यक्ति वाला राज्य कौन सा है? पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या पंजाब? तो इसमें महाराष्ट्र, यानी महाराष्ट्र में एड्स वायरस से संक्रमित सबसे अधिक व्यक्ति हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, एचआईवी वायरस का अनुवांशिक पदार्थ क्या होता है? Single RNA, double strand RNA, single DNA, double strand DNA. तो इसका सही आंसर है ए, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए। साबुन का सूत्र क्या होता है? C seventeen H thirty five C double O K, C seventeen H thirty five C double O N A, या सी उपरोक्त ए और बी दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों साबुन के सूत्र हैं। आपको बताना है कि साबुन का प्रमुख घटक क्या है। A sodium hydroxide, B sodium carbonate, तीसरा ऑप्शन सी है सोडियम बाइकार्बोनेट या डी कार्बोनिक अम्ल। ये आंसर है ए सोडियम हाइड्रोक्साइड साबुन का प्रमुख घटक है। साबुन के घोल में बुलबुले क्यों बनते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण, हाइड्रोजन के कारण, ऑक्सीजन के कारण या हवा के कारण? इस क्वेश्चन का सही आंसर है हाइड्रोजन गैस के कारण साबुन के घोल में बुलबुले बनते हैं। किसी चालक का वह गुण जो उसमें प्रवाहित धारा का विरोध करता है क्या कहलाता है? प्रत्यावर्ती धारा, दिष्ट धारा, प्रतिरोध या विभवांतर। तो इसका सही आंसर है सी, प्रतिरोध। अगला प्रश्न लेते हैं, सेल्सियस पैमाने में अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट का मान कितना होगा? सैंतीस डिग्री सेल्सियस, बी बत्तीस डिग्री सेल्सियस, सौ डिग्री सेल्सियस या 180 डिग्री सेल्सियस।
इसका सही आंसर है ए, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। संचार उपग्रह वायुमंडल के किस स्तर में अवस्थित किए जाते हैं? समताप मंडल में, बी आयन मंडल में, सी मध्य मंडल में या इनमें से किसी मंडल में नहीं। तो इसका सही उत्तर है बी, संचार उपग्रह वायुमंडल के आयन मंडल में अवस्थित किए जाते हैं। सात जून उन्नीस सौ उन्यासी को प्रक्षेपित भारत के दूसरे उपग्रह को क्या नाम दिया गया है? आंसर इन्हीं में से देखने हैं, Rohini A, B Aryabhata, C Aditya, D Bhaskar. तो इसका सही आंसर है भास्कर। पृथ्वी की अस्थिर परत है भूपर्पटी, बाह्य क्रोड, आंतरिक क्रोड या डी मेंटल। इसका सही आंसर है भूपर्पटी। पृथ्वी की अस्थिर परत भूपर्पटी कहलाती है। पृथ्वी का आकार कैसा है? पूरी तरह से चपटा, किनारों पर सपाट और ध्रुवों पर बिल्कुल गोल। सी ध्रुवों पर सपाट और किनारों पर बिल्कुल गोल है, पूरी तरह से गोल है। इसका सही आंसर है सी, पृथ्वी का आकार ध्रुवों पर सपाट और किनारों पर बिल्कुल गोल है। बच्चों, शीशे का गलनांक कितना होता है? ऑप्शन ए 100 डिग्री सेल्सियस, बी 180 डिग्री सेल्सियस, सी 300 डिग्री फ़ारेनहाइट या डी 300 डिग्री सेल्सियस। इस प्रश्न का सही आंसर है आंसर डी 300 डिग्री सेल्सियस। और शीशे का गलनांक 300 डिग्री सेल्सियस होता है। ऊर्जा का पिरामिड सदैव बनता है। इसका ऑप्शन हमेशा सीधा, कभी-कभी सीधा, सीधा व उल्टा, दोनों, हमेशा उल्टा। तो इसका सही आंसर है ए, ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा। उत्परिवर्तन के जनक कौन है? Gregor Johann Mendel, Hugo de Vries, doctor Hargobind Khorana या अर्नेस्ट हेकल। तो इसका सही आंसर है बी, उत्परिवर्तन के जनक ह्यूगो डी व्रीज हैं। कम वसा वाले उच्च गुणवत्ता वाले प्रोटीन के साथ साथ आयरन और जिंक जैसे महत्वपूर्ण पोषक तत्वों के उत्कृष्ट स्रोत क्या हैं? चिकन, टर्की, पोर्क, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी, डी आंसर इसका सही है।
खाने में प्रयुक्त किया जा सकने वाला वनस्पति प्रोटीन का आसानी से उपलब्ध स्रोत है अंडा, सोयाबीन, चॉकलेट या बादाम। इसका सही आंसर है सोयाबीन। आइए विज्ञान से संबंधित अगला प्रश्न जानते हैं। सदैव उल्टा बनने वाले और पर्दे पर प्राप्त किए जा सकने वाले प्रतिबिंब को क्या कहते हैं? आभासी प्रतिबिंब, वास्तविक प्रतिबिंब, वास्तविक व आभासी प्रतिबिंब, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है वास्तविक प्रतिबिंब। समतल दर्पण में अपना बायां हाथ दाहिना दिखाई पड़ने की घटना कहलाती है। पार्श्व परिवर्तन, पार्श्व विस्थापन, परावर्तन या अपवर्तन। इसका सही उत्तर है पार्श्व परिवर्तन। समतल दर्पण में अपना बायां हाथ दाहिना दिखने की क्रिया कहलाती है पार्श्व परिवर्तन। प्रकाश ऊर्जा का अधिक प्रवर्तन करती है कौन सी सतह? पॉलिश्ड खुरदरी सतह, पॉलिश्ड चमकीली सतह, एल्युमिनियम सीट या पॉलिश्ड पेपर। इसका सही उत्तर है पॉलिश्ड चमकीली सतह, अर्थात प्रकाश ऊर्जा का अधिक प्रवर्तन पॉलिश्ड चमकीली सतह के द्वारा किया जाता है, इसलिए आंसर बी सही है। तो बच्चों, ऐसी ही एक विज्ञान प्रश्नोत्तरी से संबंधित वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। धन्यवाद।